मा, बाप, आँखे नम हो गई होगी ना, कौन है ये, क्या दिश्टा है इनसे हमारा, क्या दिश्टा है इनका हम से, सच में अगर कोई दिश्टा है, तो फिर क्यूं अपने मतलब के लिए इनको पूछते हैं, जब कुछ बन जाते हैं, अपने पैरों पे खड़े हो जाते हैं, एक घर बना लेते हैं, फिर क्यूं हम एक लैप्टॉप के अंदर नेट में सर्च कर रहे होते हैं, मुबाइल में पूछ रहे होते हैं, लोगों के घर जाके पूछ रहे होते हैं, इनके लिए विद आश्रम लात मारने की और लात की तो आदत ही होती है मा की कोक से बस फर्क इतना है कोक में मारी गई लात खाके मा बाब खुशी से फूले नहीं समाते और वही लात उडापे में खाके वो अपने आंसू रोक नहीं पाते एक बड़े बुजूर की उंगलियों में ताकत तो नहीं होती पर सच कहती हूँ उसके कामते हुए हाथ जब मेरे जुके हुए सर पे पड़ते है तो मानो जिन्दगी भर की दुनिया भर की मुझे दौलत ही मिल गई हो एक खर जिसे बनाने में माबाप अपना खून पसीना एक कर देते हैं ताकि वहां हम सब मिल के खुशी से जी सके पर उसी घर के लिए हम सभी ने लड़ते हुए देखा होगा कि इसमें इतना मेरा हिस्सा है क्या कभी उनी बच्चों को अपने माबाप के लिए लड़ते वे देखा है कि मैं अपनी मा की सेवा करूँगी मैं अपने बाप की सेवा करूँगी मैं आपसे बस इतना ही कहना चाहती हूँ पसीने भाती है मा धूप में तपता है पिता तब जाके कहीं एक खुशी से अच्छा से एक पच्चा बलता है Guys मैं आपसे बस यही कहना चाहती हूँ अगर ये मेसेज से मेरा आपको समझ पा रहे है आपको लगता है कि मेरे इस मेसेज से किसी का अच्छा हो सकता है तो प्लीज शेयर कीजिये जाते जाते बस कुछ चन लाइन हसारो गम हो फिर भी खुशी से फूल जाती हूँ मैं जब हस्ती है मेरी मा तो हर गम भूल जाती हूँ मैं थैंक यू